तो दोस्तों, इन दिनों काफ़ी विद्यार्थियों के द्वारा एक ही क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि सर BCECE 2021 का एग्जामिनेशन फॉर्म कब तक आएगा और सर DCECE 2021 का एग्जामिनेशन फॉर्म कब तक आएगा। सर अभी तक तो एग्जामिनेशन फॉर्म आ जाता था बट अभी तक नहीं आया, क्यों नहीं आया? तो बच्चों इसके पीछे का मैं रीज़न बताऊंगा आप लोगों को। तो उससे पहले यदि आप लोग इस चैनल पर नए हो, पहली बार हो, तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन को हिट कर लो। तो स्टूडेंट, जैसा कि आप लोग को मालूम है कि कुछ ही दिन पहले आईटीआई वाले बच्चों का एग्जामिनेशन फॉर्म रिलीज किया गया था और साथ ही साथ DCECE वाले बच्चों का भी एग्जामिनेशन फॉर्म को रिलीज किया गया था। तो बच्चों ये जो आईटीआई वाले स्टूडेंट थे और ये जो DCCLE वाले स्टूडेंट थे, इनका लास्ट फॉर्म अप्लाई का डेट क्या था? 5 अगस्त तक था, है ना, यानी 5 अगस्त तक ही था दोनों फॉर्म को अप्लाई करने का लास्ट डेट। लेकिन ये बढ़ा कर कर दिया गया, एक्सटेंड कर दिया गया कितने तारीख तक? 15 अगस्त तक, ठीक है। तो 15 अगस्त तक जो है आईटीआई वाले बच्चे और DCCLE वाले बच्चे फॉर्म को फिलअप कर सकेंगे। तो देखिए यही रीज़न है कि अब ये जो है फॉर्म फिलअप करने का प्रक्रिया ख़त्म हो जाएगा, यानी 15 अगस्त के बाद ही काफ़ी चांसेस है कि कोई ना कोई नोटिफिकेशन निकलेगा। यानी कहने का मतलब अब बीसीसी और डीसीसी दोनों का एग्जामिनेशन फॉर्म ज़्यादा एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि एक ही साथ रिलीज किया जाएगा, ठीक। तो स्टूडेंट यहाँ पर आपको 4 से 5 दिन और वेट करना होगा, उसके बाद उसके बाद जो है आपको बहुत ही अच्छा न्यूज़ जो है सुनने को मिलेगा, यानी आप लोग का एग्जामिनेशन फॉर्म रिलीज कर दिया जाएगा। देखिए बच्चों, मैंने आपको कुछ दिन पहले ही एक नोटिस भी दिखाया था, देखिए यहाँ पे फिर से दिखा देता हूँ मैं। यहाँ पे आप लोग आइएगा क्विक लिंक्स की तरफ, यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है नोटिस बोर्ड, ठीक है। तो इस नोटिस बोर्ड पर मैं क्लिक करता हूँ और आपको दिखा देता हूँ, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे नोटिस बोर्ड में भी जो है एडवर्टाइजमेंट लगा दिया गया है, यानी देखिए सबसे पहले DCCLE वालों का आया था, उसके बाद अब डीसीसी वालों का आएगा, फिर बीसीसी वालों का आएगा, इस तरह से जो है सब का एग्जामिनेशन फॉर्म को रिलीज किया जाएगा, ठीक है। तो बच्चों आप लोग को टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है, आप लोग का एग्जामिनेशन फॉर्म बहुत जल्द ही आ जाएगा, यानी कुछ ही दिन और वेट करना पड़ेगा, क्योंकि बच्चों आप लोग को मालूम है आईटीआई वाले और DCCLE वाले बच्चों का एग्जामिनेशन फॉर्म को अप्लाई करने का तिथि जो है एक्सटेंड कर दिया गया था, है ना, यानी 15 तारीख तक कर दिया गया है। तो बस इन लोगों का जो है ये प्रक्रिया खत्म हो जाएगा, उसके बाद से आप लोगों का स्टार्ट हो जाएगा। तो चलिए बच्चों, अगर जानकारी अच्छी लगी हो और चैनल पर नए हो तो इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा, और वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को भी लाइक कर दीजिएगा।